जेपी यूनिवर्सिटी के सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही बड़ी खबर, अभी अभी परीक्षा को लेकर न्यू सूचना, New Notice जारी हो चुका है। जी हां दोस्तों, इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखें। सबसे पहले आप लोगों को अपना मोबाइल फ़ोन का गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद आपको सर्च बॉक्स में टाइप कर देना है J P B admission dot O R G. दोस्तों, परीक्षा को लेकर यानी परीक्षा रद्द को लेकर न्यू सूचना, New Notice जारी हो चुका है जेपी विश्वविद्यालय की तरफ से। I hope कि आपको यह जानकारी मैं आपको इसलिए दे रहा हूँ हमारे चैनल पर Maurya Guru Academy पर सभी जानकारी एक साथ मिलता है जेपी यूनिवर्सिटी से जुड़ी जानकारी। जी हाँ दोस्तों, यार तो चैनल पर न्यू यूजर हो तो Subscribe कर लो, नीचे लाल कलर का Subscribe का ऑप्शन दिख रहा होगा, क्लिक कर दो। जैसे ही Subscribe करोगे बगल में एक घंटे का ऑप्शन दिखेगा, उसको भी दबा दो कि आने वाली सभी जुड़ी जानकारी अपडेट भी अपडेट आपको मिलता रहे सबसे पहले। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको यह जानकारी दे दूँ सभी स्टूडेंट्स को कि जो परीक्षा रद्द को लेकर अभी अभी जो जेपी यूनिवर्सिटी से सूचना जारी किया गया है, लगातार स्टूडेंट्स के मन में सवाल बना हुआ है कि सर हमारा परीक्षा रद्द तो नहीं होगा, जो तेरह तारीख को परीक्षा होने वाला है वह परीक्षा रद्द तो नहीं होगा। दोस्तों सवाल तो जो आपका है वो बिल्कुल सही है, वीडियो को पूरा ध्यान से देखें, ठीक है। यदि अगर आप चैनल पर न्यू यूजर हो तो Subscribe कर लो, नीचे लाल कलर का Subscribe का ऑप्शन दिख रहा होगा, क्लिक कर दो। जैसे Subscribe करोगे बगल में घंटे का ऑप्शन दिखेगा, उसको भी दबा दो कि आने वाली जुड़ी जानकारी जेपी यूनिवर्सिटी से रिलेटेड सबसे पहले आपको मिले। दोस्तों हमारे चैनल पर सभी जुड़ी जानकारी एक साथ अपडेट भी अपडेट दिया जाता है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देर ना करते हुए, let's me again. तो यहाँ पर मैं आपको यह बता दूं सभी स्टूडेंट्स को कि देखिए आप लोगों का परीक्षा जो रद्द होकर आप लोग बहुत सारे स्टूडेंट्स जो हजारों स्टूडेंट्स सवाल कर रहे हैं कि सर दीपावली है, अब दीपावली के बाद जो है आगे जो भी मतलब त्यौहार आएगा, हमको लग रहा है कि तेरह तारीख का जो परीक्षा होने वाला है उसका डेट चेंज कर दिया जाएगा। लगातार स्टूडेंट्स के मन में सवाल पर सवाल बने हुए हैं, काफ़ी स्टूडेंट्स आज सवाल किए हैं। जी हाँ, दिवाली के सबसे पहले तो मैं आपको दिवाली का हार्दिक शुभकामनाएं देना चाहूँगा, क्योंकि दिवाली आप लोगों का अच्छे से बीत रहा है कि नहीं बीत रहा है, नीचे मैसेज करके जरूर बताएं। आप सभी स्टूडेंट्स का आज का आज का दिन शुभ जाए सभी स्टूडेंट्स को। और क्योंकि यार देखो दिन तो बीत चुका है, ठीक ना, लेकिन यार रात जो है आप लोगों का बहुत अच्छे से मने और अच्छे से पूजा पाठ कर कर और आप लोग बहुत अच्छे से मतलब अपना दिवाली जो है शुभकामनाएं मनाइए सभी परिवार के साथ। अब दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं मेन मुद्दे की, ठीक है, परीक्षा रद्द को लेकर लगातार स्टूडेंट सवाल कर रहे हैं कि सर परीक्षा जो तेरह तारीख को होने वाला है वह परीक्षा हमारा रद्द तो नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, तो जो रद्द तो जैसे कि परीक्षा रद्द को लेकर लगातार सवाल बना हुआ है, यहाँ पर देख सकते हैं हम रूटीन पर आ गए हैं और तेरह तारीख को परीक्षा होने वाला है शनिवार को, ठीक है, और फिर संडे को चौदह तारीख को परीक्षा होगा, फिर पंद्रह तारीख को मंडे को परीक्षा होगा, ठीक है। तो यह परीक्षा लेकर बहुत सारे स्टूडेंट सवाल बनाए हुए हैं कि सर परीक्षा हमारा रद्द तो नहीं होगा। दोस्तों परीक्षा आप लोगों का तेरह तारीख को रद्द होगा या नहीं होगा, इसका फैसला जो है आप लोगों को छः तारीख को मिलेगा। कितने तारीख को? छः तारीख को, ठीक है। क्योंकि दोस्तों अभी विश्वविद्यालय जो है बंद है दीपावली के कारण और कल को भी बंद रहेगा। परसों जो है छः तारीख को आप लोगों का जो है दिवाली के ये सब खत्म होने के बाद जो है दिवाली छः तारीख को जो है यूनिवर्सिटी खुलेगा। यूनिवर्सिटी खुलने के बाद जो है पूरा फाइनल हो जाएगा कि आपका परीक्षा रद्द होगा या नहीं होगा, क्योंकि रद्द होने का मतलब यह है कि आपका तेरह तारीख को जो परीक्षा है वह उसका डेट जो है आगे कर दिया जाएगा, यही होगा और इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं होगा, ठीक ना। लेकिन अभी इसके बारे में कुछ भी कहना मुश्किल है। यूनिवर्सिटी जब ओपन होगी छः तारीख को, उसके बाद फिर जो भी निर्णय आएगा यूनिवर्सिटी की तरफ से, यानी जो भी फैसला जारी किया जाएगा, उससे जुड़ी हमारे चैनल Maurya Guru Academy पर पल पल के अपडेट आपको मिलता रहेगा, ठीक है। तो दोस्तों तेरह तारीख को परीक्षा जो है होने वाला है। आप लोगों के लगातार जो सवाल बने हुए हैं, आप लोग हमारे चैनल से जुड़े रहें, सभी जानकारी जेपी यूनिवर्सिटी से रिलेटेड आपको मिलता रहेगा। देखिए आप लोगों को यह बता दूं सभी स्टूडेंट्स को कि जितने भी छात्र इस वीडियो को देख रहे हो, ठीक है, यहाँ पर देखिए क्या बोल रहा है, सभी परीक्षार्थी को सूचित किया जाता है कि कोरोना वायरस संक्रमण को देखते हुए मास्क एवं ग्लव्स लगाकर सैनिटाइज एवं अपनी पानी का बोतल जो है वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट लेकर भी जाएं, ठीक है। परीक्षा केंद्र पर परीक्षा में शामिल होंगे तथा सभी परीक्षार्थी केंद्र अधीक्षक से अनुरोध है कि इस निर्देश को पालन करना सुनिश्चित करेंगे। तो साथ ही साथ वैक्सीन, जी हाँ दोस्तों, वैक्सीनेटेड होने चाहिए, यानी वैक्सीन जरूर लगवा कर जाएं। अब बात यहाँ पर लगातार स्टूडेंट्स के सवाल आ रहे हैं कि सर हमारा जो ये परीक्षा बीतेगा सेंटर वाला, उसके बाद प्रैक्टिकल परीक्षा होगा कि नहीं होगा। दोस्तों प्रैक्टिकल परीक्षा होना ही होना है, ऐसा नहीं है कि नहीं होगा, ठीक है। यह परीक्षा आप लोगों का बीतने के बाद जो है प्रैक्टिकल परीक्षा का डेट अलग से जारी किया जाएगा, ठीक है। अभी प्रैक्टिकल परीक्षा का डेट अलग से जारी नहीं किया गया है, लेकिन प्रैक्टिकल परीक्षा का डेट जो है जारी होगा, तो इसके लिए आपको इंतजार करना है और छः तारीख तक आप लोग इंतजार करें, परीक्षा रद्द होगा या नहीं होगा, छः तारीख को फाइनल वीडियो आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है। वीडियो को शेयर कर दीजिए सभी स्टूडेंट्स के पास, लाइक नहीं किया हो तो लाइक कर दो और चैनल से जुड़े नहीं हो तो चैनल से ज्वाइन हो जाओ। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखिए, चैनल से ज्वाइन होने के लिए नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब का ऑप्शन दिख रहा होगा, उसको क्लिक कर दो, ठीक है। और हाँ, डिस्क्रिप्शन में, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया हुआ है, क्लिक करो और टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन हो जाओ। सभी स्टूडेंट्स आने वाले सभी जुड़ी जानकारी टेलीग्राम ग्रुप में डाल दी जाती है। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय वंदे मातरम।